दोस्तों ये कहानी दो ऐसे भाई बहन की है जो कि एक आइलेंड पर फज जाते हैं और दबा के संभोग करते हैं जहां देखो वहाँ भटा भट भटा भट जंगल में पानी में समुंदर में भटा भट भट करते रहते हैं तो चलिए देखते हैं ये दोनों इस आइलेंड पर यूरोप जा रहे होते हैं, उसी बोट में एक पैडी नाम का नोकर भी खाना बनाने का काम करता था, वहीं वो दोनों भाई बेहन वो देख रहे होते हैं, जो आजकल हम देखते हैं, तब ही पैडी उन्हें देख लेता है, वो कहता है, ओम फों टुराते काटे लियो, और उन् मुंदर में आ जाती है, जिससे वो परसान हो जाते हैं, और अगली सी में जब उनकी आँख खुलती है, तो वो दोनों पैडी को जगाते हैं, और एक आइलेंड को देखकर बहुत खुस हो जाते हैं, क्योंकि उनके पास ना खाने को कुछता ना पीने को, वहीं पैडी डु एक आदमी एक आइलेंड पर कैसे अपनी लाइफ को सर्वाइब कर सकता है, उसी राज पैडी को जो जो से आह आह की आवाज आ रही थी, वो उटकर देखता है, जो की वो आवाज आइलेंड के दूसरे साइड से आ रही थी, लेकिन अगली सुबह उस साइड देखने से ला जैसे अभी मोका मिले तो वो काम कर दें, जो आज करके लोग चाहते हैं अपनी बंदी से, लेकिन उन दोनों को इतनी समझ नहीं थी, कि हम क्या कर रहे हैं, इसके बाद एमली जब नहाना जाती है, तो उसके लाइफ का उसे पहली बार पहला पीगेट्स होता है, जिसे लगी न तुमको, जिस पर एमलीन कहती है, मुझे कुछ नहीं पता, और यहीं से रीचर्ड को पता चलता है, कि एमलीन मुझे से बाते चुपाने लगी है, और दूसी दप एमलीन रीचर्ड के प्यार में पागल होती जा रही थी, जैसे उसकी तितनी हैंड पंप लेने को तड़प रही हो, वहीं दीचर्ड की एक आरत बन चुगी थी, जब भी एमलीन नहाने जाती थी, तो वो उसको छुप छुप के देखता था, और रात में वो डिनर करके बहुत मस्ती करते थे, अगली सुबह एमलीन जंगल में घूम रही होती है, तो उसे एक बयान एक सी जिसे सुनते सुनते वो एक बयान एक सी मूर्ती के पाथ पहुँच जाती है, जिसमें से ब्लेड निकलता है, ये देखकर एमलीन डर कर वहाँ से भाग जाती है, और रीचर्ड को सब कुछ बताती है, जिसे सुनते वो बहुत गुस्चा होता है, और कहता है कि अगर अब की बार तुम कहीं गई तो तुम्हारी टांगे तोड़ दूगा उसी रात एमलीन को एक सपना आता है जिसमें रीचर्ड समुद्र में डूब रहा होता है और अचानक से उसके आख खुल जाती है रीचर्ड को सामने देखकर एमलीन के प्यार में 500 घोडियों का प्यार आ जाता ह रीचर्ड रात में फिर से एमलीन के पास जाता है तब ही एमलीन जाग जाती है और वो उसे भगा देती है जहां उन दोनों को कुछ पता नहीं होता कि आखिर हम कर क्या रहे हैं अगली सुबर रीचर्ड जंगल में घूमने जाता है तो एमलीन कहती है कहां चला बे तो बेगी नई लेकिन एमलीन भी रिचर्ड के पीछे-पीछे समुद्र के किनारे पहुंच जाती है। देखा था तो तुमने लखडिया क्यों नहीं जलाई जिससे डिचर्ट गुसा हो जाता है दोस्तों एमलीन यहां पर घुल मिल चुकी थी उसका यहां से जाने का बिल्कुल मन नहीं था इसलिए उसने ऐसा किया लेकिन डिचर्ट को वहां नहीं रहना था और वो एक बोर्ड तो उसका मदाग बनाकर असने लगती है वह कहती है मुझे पता है बेटा तुम सम्मूझ के किनारे क्या करते हो तो रिचर्ट कहता है तरी आहां भी निकडवा दूगा तरी चीखे भी निकडवा दूगा तुम यह गलत काम करती हो मुझे देखकर तो एमलीन कहती है तुम सब्सक्राइब करते हैं अगले दिन यहां से एमलीन को एक गुफा में रहना पड़ता है अगले दिन दिन उसे ब्यान एक्सी मूर्ती को फूल चड़ाने जाती है क्योंकि वह उसे अपना गौड मानती थी और घर आते टाइम उसका पैर एक ग्यरीली मसली पर पढ़ जाता है एमलीन को इस हाल में डेखकर रिकरड को बहुत बुछा लगता है एमलीन रिचर्ड को बहुत बुछा लगता है नहीं दोनों घूषे को कभी नहीं खोना चाहते एक दिन रखीर गओं वह रेकाल computing को उस नजर से लिखता है 7 दोनों देते हैं और करते ही रहते हैं क्योंकि मैं एक दिन रात में आपसमें बात परहा है लेकिन रीचर्ड को भी इस कुछ महीने बाद हम देखते हैं कि एमलीन का पेट और भी ज्यादा बढ़ गया है तो उसे वहां अपने जैसे आदिवासी दिखाई देते हैं जो एक इंसान की बली चड़ा रहे होते हैं और वह ड़कर महां से भाग कर जब घर आता है तो एमलीन को एक बेबी के साथ देखत इसको बच्चा बहुत रोता है तो उन्हें लगता है कि इसको भूग लगी है और वह दोनों उसे फल खिलाने लगते हैं लेकिन बहला है अपनी गशाए दोनों अपनी नाइफ में काफे खुछ थे एक दिन पापा सिप लेके वहीं से जा रहे होते हैं और अपनी दुर्ब को मोड कर चले जाते हैं वहीं रीचर्ड और एमिली ने भी उस बोड को देखा था लेकिन अब उसका मन वापश जाने से बदल चुका था इसके बाद रीचर्ड और एमिली पुराने आलेने पर जाते हैं जहां वो इस्टार्टिंग माये थे और अपने पुरानी यादों को याद करते हैं वहीं उन दोनों का बेबी अब बड़ा हो चुका था वो एक जहरीली बेर को तोड़कर बोट में डाल देता है और वहां से घर जाते टाइम रीचर्ड का बच्चा नाओं की पतवार को नीचे समुद में गिरा देता है एमिलीन उसे उठाने की बहुत कोशि नहीं था कि वो तीनों समुद से कैसे बहार निकले तब ही रीचर्ड के बेबी को भूब लगती है और वो वहीं बेर खा लेता है जिसे देखकर एमिलीन काफी डर जाती है लेकिन अब क्या था ये देखकर वो दोनों डिसाइड करते हैं हम भी ये बेर खा लेंगे लेकिन को देखते हैं कि इस बच्चे पर बेर कासन नहीं हुआ वो तो बस सोड़ा था वहीं रीचर्ड के पापा बीच समंदर में रीचर्ड की नाओ देख लेते हैं और वो लोग वहां पहुंच कर उन सभी को बचा लेते हैं